सो हे दोस्तों कैसे हो आप सब आप सब आप सब बढ़ी आओ और आज का वीडियो काफी इंटरस्टिंग होने वाल है अगर आपके पास एक रेडमी डिवाइस है तो मेरे पास रेडमी नोट 7 प्रो है तो अगर आपका MIUI 12 का अपडेट आया है तो यह अल्मोस्स सब्टेंबर अपडेट लेकिन मैंने इंस्टॉल नहीं किया था किकि 2GB के सम्टिंग ज्यादा था तो इसे बहुत सारी यूजर्स होते हैं जो इंस्टॉल नहीं करते हैं बाद में आराम से इंस्टॉल करते हैं तो मैंने इसको वेट किया और अब जाके मुझे 2GB का कुछ अपडेट दि दिखा रहा है तो अल्मोस्ट पूरा यूजर रहेगा दिखा रहा है तो सबसे पहले मैं डाउनलोड कर लिया हो पैकेज अब इसको मैं रिबूट कर देता हो तो इस कुछ इस तरीके से आएगा रेड्मी शामी लिखा हो आएगा और इसका यह 100 तक जाएगा सब्सक्राइब कर लिए बहुत सारे इंटरस्टिंग फीचर इस मैं आये है सांड का भी बहुत एन्हांस्मेंट है और पूरा नोटिफिकेशन पैनल से बहुत सारी चीज़ चेंजिस हो गई है तो गाइस देख सकते अब भी जो वर्जन है मैं यूए 12 तो मुझे पहले सब्सक्राइब में दिखा वाता है मैं 12 में यह सब नहीं हो आएगा तो इदर सिस्टम का ऐसा बताया नहीं था लेकिन मैं शॉक हो गया कि android android 10 नाइन से तो यहां पर आल स्पेक्स में दिखा तो रेडिमी नोट 7 प्रो फोर जीवे रैम यह उसका प्रॉसेर दिया है android नोटिफिकेशन पैनल अंदर से आपको ऑप्शन है जैसके डाक मोड अभी मैंने अनेबल किया जो जो नोटिफिकेशन पैनल था वो मैंने बाद में देखा कुछ इस तरी के साप सेटिंग्स में चेंज कर सकते हो तो नोटिफिकेशन पैनल आपका iOS टाइब दिखेगा उस टॉगल तो पहली पिता लेकिन इस बार भी है तो डाक मोड थोड़ा एनेंस किया है सिस्टम से स्टेश बार नोटिफिकेशन वैदर नोट सिक्योरिटी बहुत सारे चिंज से सिक्रोट पैच अप्डेट भी आया है तो काफी इंट्रस्टिंग था यह अप्डेट एंडिंग्स में से चेंज कर लेना जैसे मैंने आपको पहले दिखा एक इमेज में तो मैंने बाद में चेंज किया युडियो बनाने के बाद तो मैं थोड़ा देख रहा था फीचर तो बाकी बहुत सारे चेंज से नोटिफिकेशन पैनल और एंड्रोड टैन वाले फीचर आप वीडियो आपको इंट्रेस्टिंग लगा हुगा लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे अमेजिंग इंट्रेस्टिंग देखने के लिए वीडियो प्रेस्ट बैल एकन एंड फानली गाइज थैंक्स फॉर वाचिंग पीस